संतृप्त और असंतृप्त विलयन पढ़ने के बाद आइए अब हम तनु और सांद्र विलयन के बारे में देखते हैं। किसी विलयन में मौजूद विलेय की मात्रा को हम विलयन की सांद्रता कहते हैं। आप ऊपर दिए गए चित्र से क्या समझ पा रहे हैं? इस चित्र में हमने पानी के रंग की अलग-अलग मात्रा मिलाई है। जिस ग्लास का रंग हल्का है, उसमें हमने कम रंग मिलाया हुआ है और धीरे-धीरे हम रंग की मात्रा बढ़ाते चले गए, जिससे हमें और तेज रंग मिलता चला गया। हम पानी में मौजूद रंग की मात्रा को उसकी सांद्रता कहते हैं, यानी कि पहले ग्लास की सांद्रता कम है और फिर बढ़ती चली जाएगी। जिस विलयन की सांद्रता कम होती है उसे हम तनु विलयन कहते हैं और जिस विलयन में सांद्रता ज़्यादा होती है उसे हम सांद्र विलयन कहते हैं। तनु और सांद्र आपस में संबंधित पद है, यानी कि हम किसी विलयन को दूसरे की तुलना में तनु या सांद्र कहते हैं। अगर हम बीच वाले ग्लास को लें तो उससे बाईं ओर वाले ग्लास के विलयन तनु होंगे और दाईं ओर वाले ग्लास में विलयन सांद्र होंगे। अब तक आपने विलयन की सांद्रता के बारे में पढ़ा। आइए अब हम देखते हैं कि हम सांद्रता को कैसे माप सकते हैं। हम यह जानते हैं कि विलयन में मौजूद विलेय की मात्रा उसकी सांद्रता होती है। हम इस मात्रा को द्रव्यमान तथा आयतन के संदर्भ में बता सकते हैं। आइए देखते हैं कैसे। पहला होता है द्रव्यमान विलयन के द्रव्यमान का प्रतिशत। यह दिए गए विलयन के द्रव्यमान में विलेय के द्रव्यमान का प्रतिशत होता है। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, विलयन के द्रव्यमान में विलेय के द्रव्यमान का प्रतिशत बराबर विलेय का द्रव्यमान बटे विलयन का द्रव्यमान गुणा सौ परसेंट। दूसरा होता है द्रव्यमान बटे विलयन के आयतन का प्रतिशत। यह विलयन के दिए गए आयतन में उपस्थित विलेय के द्रव्यमान का प्रतिशत है। हम इसे कुछ ऐसे लिख सकते हैं, विलयन के आयतन में उपस्थित विलेय के द्रव्यमान का प्रतिशत बराबर विलेय का द्रव्यमान बटे विलयन का आयतन गुणा सौ प्रतिशत। और तीसरा होता है आयतन बटे विलयन के आयतन का प्रतिशत। यह विलयन के लिए दिए गए आयतन में मौजूद विलेय के आयतन का प्रतिशत होता है। इसे हम कुछ ऐसे लिख सकते हैं, विलयन के आयतन में मौजूद विलेय के आयतन का प्रतिशत बराबर विलेय का आयतन बटे विलयन का आयतन गुणा सौ प्रतिशत। तो इसे अपनी कॉपी में लिख लें।
इस टेबल में हम पहले पढ़े गए सूत्रों को अंग्रेजी में देखते हैं। आइए अब हम इसको एक प्रश्न से समझते हैं। एक विलयन के 320 ग्राम विलायक जल में 40 ग्राम साधारण नमक विलय है, तो विलयन की सांद्रता का परिकलन कीजिए। यहाँ प्रश्न में दिया गया है कि विलेय का द्रव्यमान 40 ग्राम है और विलायक का द्रव्यमान 320 ग्राम है। हमें इन दोनों का प्रयोग करके विलयन का द्रव्यमान निकालना होगा, जो इन दोनों का जोड़ होगा। तो 40 ग्राम और 320 ग्राम का जोड़ हो जाएगा 360 ग्राम। अब हम विलयन के द्रव्यमान प्रतिशत के सूत्र में सभी पदों का मान रखकर विलयन की सांद्रता निकाल सकते हैं, जो होगी 11.1 प्रतिशत। इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें।